हेलो स्टूडेंट, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बीए प्रथम वर्ष के सेकंड सेमेस्टर विषय संस्कृत का भाग तीन। भाग दो हम करवा चुके हैं, जिसमें पूरे सौ क्वेश्चन हैं, वो प्ले लिस्ट में पड़े हुए हैं, तो आप देख सकते हैं। स्टूडेंट, यह बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इन्हीं क्वेश्चनों में से आपके पेपर में क्वेश्चन आएंगे, यह हम आपको गारंटी देते हैं। तो चलिए वीडियो करते हैं शुरू। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक, चंपू काव्य के प्रसिद्ध लेखक हैं त्रिविक्रम भट्ट। क्वेश्चन नंबर एक सौ दो, व्यास जी कहाँ के शिक्षक थे? गवर्नमेंट संस्कृत कॉलेज पटना के। क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन, व्यास जी की कुल पुस्तकें हैं अठहत्तर। क्वेश्चन नंबर एक सौ चार, शिवराज विजयम में निश्वासों की संख्या है बारह। क्वेश्चन नंबर एक सौ पाँच, शिवराज विजयम के नायक हैं शिवाजी। क्वेश्चन नंबर एक सौ छः, शिवराज विजयम में खलनायक हैं अफजल खां। क्वेश्चन नंबर एक सौ सात, शाइस्ता खान सेनानायक हैं अफजल खां। क्वेश्चन नंबर एक सौ आठ, छत्रपति शिवाजी का युद्ध हुआ था अफजल खां से। क्वेश्चन नंबर एक सौ नौ, अवंती सुंदरी कथा में नाम है स्त्री का। क्वेश्चन नंबर एक सौ दस, दंडी की शैली है लाटी। क्वेश्चन नंबर एक सौ ग्यारह, दंडिनः पदलालित्यम कथन है दंडी का। क्वेश्चन नंबर एक सौ बारह, धनपाल है गद्यकार। क्वेश्चन नंबर एक सौ तेरह, सरस्वती की उपाधि दी गई है धनपाल को। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौदह, धनपाल का विवेचन है प्रबोध चंद्रोदय। क्वेश्चन नंबर एक सौ पंद्रह, धनपाल के अनुज का नाम था शोभन। क्वेश्चन नंबर एक सौ सोलह, तिलक मंजरी के प्रणेता हैं धनपाल। क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्रह, नाममाला रचना है धनपाल की। क्वेश्चन नंबर एक सौ अठारह, अंबिका दत्त व्यास का जीवन काल है उन्नीस सौ पंद्रह विक्रम संवत से उन्नीस सौ सत्तावन संवत तक। क्वेश्चन नंबर एक सौ उन्नीस, काव्यादर्श के रचनाकार हैं दंडी। क्वेश्चन नंबर एक सौ बीस, दंडी का स्थिति काल माना गया है आठ सौ छियालीस से आठ सौ छियासठ ईस्वी माना गया है। क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्कीस, दंडी कवि हैं गद्य के। क्वेश्चन नंबर एक सौ बाईस, दंडी कहाँ के निवासी थे? कांची के निवासी थे। क्वेश्चन नंबर एक सौ तेईस, दंडी के पितामह थे भारवि। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौबीस, दंडी की माता का नाम था गौरी। क्वेश्चन नंबर एक सौ पच्चीस, दंडी से संबंधित विद्वान थे भारवि। क्वेश्चन नंबर एक सौ छब्बीस, दंडी किस परिवार के व्यक्ति थे? दामोदर परिवार के। दा से दामोदर, दा से दंडी। क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्ताईस, अवंती सुंदरी कथा है दंडी की। क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठाईस, दंडी की रचना है दस कुमार चरितम। यहाँ भी दंडी, यहाँ दस कुमार चरितम। आप इस ट्रिक से इसे याद रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस, प्रौढ़ रस पांडित्य पूर्ण शिलालेख है शिलालेखीय गद्य का। क्वेश्चन नंबर एक सौ तीस, न्याय मंजरी के रचयिता हैं जयंत भट्ट। क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतीस, रुद्रदामन क्या है? शिलालेख है। क्वेश्चन नंबर एक सौ बत्तीस, चांडाल कन्या किसके राज्य में आई थी? शूद्रक के राज्य में आई थी। क्वेश्चन नंबर एक सौ तैंतीस, शुकनासोपदेश गद्य कृति का अंग है कादम्बरी। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंतीस, गंधर्व रेखा के समान है लक्ष्मी। क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंतीस, लोक निंदा फैलती है धनवानों के यहाँ। क्वेश्चन नंबर एक सौ छत्तीस, शास्त्रकारों को तिमिर नामक रोग लगता है लक्ष्मी के रहने पर। क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतीस, लक्ष्मी बढ़ने पर जन्म देती है काले विचार। क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तीस, सज्जनों के चरित्र को मिटाने वाले धुएँ के समान है राजलक्ष्मी। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस, मदिरा के लिए मधुशाला है लक्ष्मी। क्वेश्चन नंबर एक सौ चालीस, दुष्ट लोगों की पताका के समान है लक्ष्मी। क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतालीस, शुकनास ने सात द्वीपों वाला माना है पृथ्वी को। क्वेश्चन नंबर एक सौ बयालीस, विवेक होते हुए भी अंधा रहता है राजा। क्वेश्चन नंबर एक सौ तैंतालीस, अज्ञान रूपी कान छिद्रों से ढका हुआ होता है राजा। क्वेश्चन नंबर एक सौ चवालीस, राजाओं के लिए है गुरु का उपदेश। क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंतालीस, विषयासक्ति रूपी मल से आसक्त होता है राजा।
क्वेश्चन नंबर एक सौ छियालीस, अंधकार के समान रोग है रतौंधी। क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस, वृद्धावस्था में भी शांत नहीं होता है लक्ष्मी का दारुण दुख। क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तालीस, सूर्य द्वारा दूर नहीं किया जा सकता है युवावस्था का अंधकार। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास, युवावस्था में घेरने वाला होता है अंधकार। क्वेश्चन नंबर एक सौ पचास, जिसका निर्माण स्वर्ण से नहीं होता है फिर भी कान का आभूषण है, वो है ज्ञान। स्टूडेंट, ये हो गए हमारे पूरे 150 क्वेश्चन। आगे के क्वेश्चन हम आपको अगले भाग में देंगे। स्टूडेंट, हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.